sukhdev singh gogamedi हत्याकांड में अब दोनों आरोपी गिरफ्तार होने के बाद खुलासा हुआ कि हथियार कहां से मिले थे। हथियार उपलब्ध करवाने वाला महेंद्र उर्फ समीर Kota का रहने वाला था, अपनी दूसरी पत्नी के साथ जयपुर में फ्लैट में रहता था। सोमवार को पुलिस ने जगतपुरा में फ्लैट पर दबिश दी तो वहां पकड़े गए। उसके बाद Kota में भी जो महेंद्र उर्फ समीर है उसके घर पर पुलिस ने देर शाम सोमवार को दबिश दी। क्या मामला था, क्या कार्रवाई हुई, कितनी देर चली, हम बातचीत करेंगे। खुद गुमानपुरा जो थाना इलाका उनका लगता है, इसमें करीब 24 मामले उन पर, 24 मामले दर्ज हैं। कई तरह के मामले हैं, शराब के लेकर, मारपीट से लेकर। 2018 से ही वह जयपुर में रहता था अपनी दूसरी पत्नी के साथ। खुद एसएचओ हमारे साथ हैं भूपेंद्र जी, हम बातचीत करेंगे। सर, कल देर शाम आप लोग गए, कितनी देर क्या बातचीत चली, क्या परिवार से पूछताछ हुई?
कल हम हमको जयपुर से सूचना मिली थी कि इस gogamedi हत्याकांड में जो हथियार सप्लाई करने वाला महेंद्र है वो Kota का रहने वाला है या गुमानपुरा इलाका में, तो हम उसके घर पे गए। वो हमारा एच एस है पुराना, पर वो उसके घर पे हमें पता था कि हम पहले भी इसके घर पे चेक करते थे। तो उस समय 2018 के बाद में इसका Kota में आना जाना बिल्कुल बंद हो गया था। 2018 के बाद ये जयपुर भी शिफ्ट हो गया था, बड़ी गैंग के संपर्क में आ गया था और वहीं से हथियार तस्करी के शामिल हो गया था। उस पर हनुमानगढ़ में पकड़ा गया था लास्ट में भी इसी साल में हथियार सप्लाई के साथ। उसके बाद से उसका कोई पता ठिकाना चला नहीं था। जिस इस फ्लैट में रहना पाएगा तो वो भी वो खाली करके चला जा चुका था।
सर, किस तरह के प्रकरण दर्ज थे इसके ऊपर Kota में?
इसका सबसे पहला मुकदमा जो हुआ 2008 में हुआ तो अवैध शराब की तस्करी का था, अवैध शराब बेचते हुए पाए गए। उसके बाद ये हथियारों की तस्करी में आ गया, जिसके फिर मारपीट के भी मुकदमे हो गए थे। मुख्य रूप से हथियारों की तस्करी में 2012-13 के बाद में इस लाइन में आ गया था और इसके बाद जो भी मुकदमे हुए सब हथियारों के मुकदमे हुए थे।
सर, आप लोग गए, कितनी देर वहाँ आप लोगों की पूछताछ चली, इसकी पत्नी से बात हुई, उनकी माँ से बात हुई, उनके पिता से बात हुई, क्या इनके पिता करते हैं, क्या परिवार ने बताया आप लोगों को?
इनके पिता, इनका परिवार वो गरीब परिवार है। इसके पिता ऑटो चला के अपना गुजर बसर करते हैं और दो भाई है, एक भाई तो बीमार रहता है। परिवार का हमसे पूछताछ की, काफ़ी डिटेल में पूछताछ तो ये पता लगा 2018 के बाद में ये बिल्कुल Kota छोड़ चुका था, इसकी पत्नी को छोड़ चुका था। इसने बाद में पता लगा वहाँ पे जयपुर में शादी भी कर ली दूसरी लड़की के साथ। इसका बिल्कुल यहाँ कोई फ़ोन से संपर्क नहीं रहा, नहीं इसका कोई आना जाना रहा। उसके बारे में बिल्कुल बताने में असमर्थता व्यक्त की, नहीं उसका यहाँ पे कोई सर्कल था, दोस्तों का सर्कल था जिसे कोई पता चल पाए उसे।
तो क्या परिवार से दूर रहता था, नाराजगी बता रहे हैं वो लोग, या फिर यहाँ मामले दर्ज थे इसलिए नहीं आता था?
नहीं, शुरू से ये अपराधियों के संपर्क में आ गया था तो इसको हाई लाइफ स्टाइल जीने की आदत पड़ गई थी, इस वजह से उसने परिवार छोड़ दिया था और जयपुर में अलग अलग जगह पर रहने लग गया था।
तो कुछ किलो मिला है सर आपको यहाँ से?
अभी वर्तमान में कोई क्लू नहीं है, उसका यहाँ आना जाना नहीं। बाकी एसओजी और एनआई की टीम इसके तफ्तीश कर रही, जांच कर रही, हो सकता है वहाँ से इनको क्लू मिले और टेक्निकल सर्विलेंस के आधार पर कोई कार्रवाई कर सके।
पत्नी क्या कह रही थी सर आप लोगों को पूछताछ में?
पत्नी तो चार साल से अलग है, बिल्कुल अपने बच्चे पाल रही है यहाँ पे, वो यहीं पे मेहनत मजदूरी करके बच्चे, उसका कोई संपर्क नहीं, ना ही वो उसके जो दूसरी शादी करने के बाद तो बिल्कुल उसका आना जाना नहीं, एक तरह से उसको छोड़ रखा है बिल्कुल।
तो जो महेंद्र उर्फ समीर है वो गुमानपुरा थाना इलाके में ही उसका घर था। करीब 2018 के बाद वो अपने घर आया ही नहीं, दूसरी शादी कर ली और जयपुर जगतपुरा इलाके में फ्लैट में रहता था। जब कल सोमवार को वहाँ पुलिस ने दबिश दी तो वहाँ से जो लेडी डॉन जो उनकी पत्नी है उनको वहाँ से गिरफ्तार किया। ऐसा बताया जा रहा है कि वो इसलिए उनको साथ रखता था अपनी पत्नी को कि पुलिस को शक ना हो। फ्लैट में जिस तरह से खबरें ये भी आ रही कि जो राजू ठेठ था उसकी साल भर पहले जब हत्या की गई तब भी हथियार मुहैया करवाने वाले जो महेंद्र उर्फ समीर है Kota निवासी यही था। तो ऐसे में अब जो sukhdev singh gogamedi मामले में जब दोनों आरोपी गिरफ्तार हुए तो इसी में जब पूछताछ में उन्होंने बताया नितिन और नितिन और एक और जो उसका साथी था दोनों ने पूछताछ में बताया, तब पता चला कि Kota का वो रहने वाला है। अब अभी तक पुलिस पुलिस की गिरफ्त में वो है नहीं, फरार चल रहा है। हो सकता है जो हथियारों का जो पूरा जखीरा है वो लेकर वहाँ से फरार है। पुलिस को वहाँ से फ्लैट से कुछ मिला नहीं है। कल देर शाम सोमवार को जो Kota पुलिस है वो भी जो महेंद्र उर्फ समीर है उसके घर पर गई थी, पूछताछ की, पर यहाँ से भी कुछ मिल नहीं रहा है। 2018 से ही घर आया नहीं है। तो और जो दूसरी जो पहली पत्नी है उनकी यहाँ पर उसके दो बच्चे भी हैं, वो पालन पोषण कर रही है, अपना गरीब परिवार है। पुलिस जाकर आई थी, यहाँ का हिस्ट्री सीटर रहा है, तो इस मामले इस पर Kota में दर्ज हैं। तो अब देखने वाली बात यह है कि कब तक पकड़ा जाता है। राजू टेट में भी इसी ने हथियार मुहैया करवाया था। अब गोगा sukhdev singh gogamedi मामले में भी, हत्याकांड मामले में भी इसी ने हथियार मुहैया करवाया है। Rajasthan Tak के लिए Kota से चेतन।